हेलो दोस्तों, welcome back to your channel. मेरा नाम है शुभम और दोस्तों आज के इस video में सबसे पहले हम बात करने वाले हैं गूगल डेवलपर के आईओ प्रोग्राम के बारे में। उसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे हमारे 49 यूडेमी के प्रीमियम कोर्सेज के बारे में, जहां पर आपको data visualisation, nano technology, IELTS, AutoCAD, SAP, German language and TEFL जैसे काफ़ी बढ़िया कोर्सेज जो कि यूडेमी की तरफ से पेड होते हैं बट आपको यहाँ पर फ्री में देखने के लिए मिल जाएंगे और उन कोर्सेज में आप फ्री में सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं। सो कंटिन्यू करते हैं इस video में और सबसे पहले देखते हैं हमारे गूगल डेवलपर प्रोग्राम में जो आईओ प्रोग्राम लॉन्च हुआ है। देखो यार, होता ये है कि गूगल हर साल इस आईओ प्रोग्राम को लॉन्च करता है बट ये फिजिकल लेवल पर होता है कि आपको फिजिकली एक इवेंट लॉन्च करा जाता है और आपको उस प्लेस पर जाके पूरा गूगल का कम्युनिटी आप देख सकते हैं और क्या-क्या चीज़ें गूगल डेवलप कर रहा है, साथ ही में क्या-क्या नया एडवांसमेंट आने वाला है, वो सब चीज़ें उस पूरे इवेंट में डिस्कस होती हैं। बट इस साल क्या होने वाला है, ये इवेंट वर्चुअली कंडक्ट कराया जाएगा, ऑनलाइन कंडक्ट कराया जाएगा और जैसा कि देखें हम कि ये सभी के लिए फ्री रहने वाला है, हर कोई इसको ज्वाइन कर सकता है। बेसिकली ये होता डेवलपर्स के लिए, सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के लिए, क्योंकि अलग-अलग जो प्रोडक्ट हैं गूगल के, जैसे एंड्रॉयड है, उसी तरह से गूगल क्लाउड है, फायरबेस है, फ्लटर है, जो कि यहाँ पर नीचे लिस्टेड है। इनमें क्या-क्या चीज़ें इस समय पर चल रही हैं और क्या आगे फ्यूचर में इनकी थिंकिंग है, क्या नया आ सकता है, वो सब चीज़ें इसमें डिस्कस करी जाती हैं। तो ज़्यादातर इसको अटेंड जो टारगेटेड ऑडियंस है वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स है, बट जो स्टूडेंट हैं ये वो लोग भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर वो इस फील्ड में इंटरेस्ट रखते हैं तो उनको यहाँ से काफ़ी फ्यूचर की नॉलेज मिलने वाली है कि आगे फ्यूचर में क्या ट्रेंड करने वाला है इन पर्टिकुलर टेक्नोलॉजीज में। तो अगर आपको ऐसे इवेंट्स में इंटरेस्ट है और आप गूगल के इस आईओ इवेंट को मतलब अटेंड करना चाहते हो तो आप इसमें फ्री में रजिस्टर कर सकते हो। और साथ ही में अगर आप रजिस्टर करोगे, अलग-अलग इनके जितने भी चीज़ें ये लोग कराने वाले हैं उनको अटेंड करके आपको यहाँ पर इनके प्रोग्राम के through within the program opportunity मिलने वाली है कि आपको गूगल की तरफ से बैजेस भी अर्न करने का मौका मिलेगा। तो आपको करना क्या है, ये रजिस्टर नाउ का बटन है, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इस पर्टिकुलर वेबसाइट पर नेविगेट हो जाएंगे, इस वेब पर आप नेविगेट हो जाएंगे और आपको यहाँ पर दिख रहा है कि ये इवेंट सबसे पहले होने कब से कब तक वाला है। तो मई 18 से लेकर 20 तक की इसकी डेट है जब ये इवेंट होने वाला है। तो अगर आपको इसमें रजिस्टर करना है तो सिंपली से यहाँ पर एक ब्लू कलर का बटन दिख रहा है, आप इस पर क्लिक करो, अपने जीमेल अकाउंट से साइन इन करके आप यहाँ पर इस इवेंट पर रजिस्टर कर पाओगे, ठीक है। और अगर हम बाकी डिटेल्स देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप गूगल के अलग-अलग डेवलपर्स से कनेक्ट कर सकते हो फ्रॉम अराउंड the world, ठीक है। और इसी तरह से यहाँ पर क्या शेड्यूल रहने वाला है, यहाँ पर गूगल की नोट मेंशन है, टाइमिंग मेंशन है और यहाँ पर कितने सारे गूगल के जितने भी प्रोडक्ट होते हैं उनके बारे में यहाँ पर अलग-अलग दिन बातें होने वाली है। जैसे कि यहाँ पर बोला गया है कि डे वन पर एंड्रॉयड के बारे में डिस्कशन होने वाला है, डे टू पर गूगल पे गूगल पे में क्या नया आने वाला है उसके बारे में बात होगी। फिर डे टू पर मशीन लर्निंग के बारे में भी बात होने वाली है, फायरबेस के बारे में बात होगी और डे वन में what's new for the web platform इसके बारे में भी डिस्कशंस होने वाला। तो इसी तरह से काफ़ी बढ़िया डिस्कशंस होने वाले हैं टेक्निकल लेवल पर, तो आप इस पर अटेंड कर सकते हो और एंजॉय कर सकते हो इस पूरे ही इवेंट को। और भी काफ़ी यहाँ डिटेल्स मेंशन है, आप इसको गो थ्रू कर सकते हो, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। हम मूव करते हैं हमारे यूडेमी कोर्सेज की तरफ और देखते हैं इन कोर्सेज को वन बाय वन। सो स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट यूडेमी कोर्स से। सो इस कोर्स का नंबर हो गया कोर्स नंबर वन और अगर हम बात करें इस कोर्स का टाइटल है H R analytics using M S Excel for human resource management. इस कोर्स को आप फ्री में एनरोल कर सकते हो। देखो आपको करना क्या होता है, इन किसी भी कोर्स को अगर आपको एनरोल करना है तो जितना जल्दी हो सके अगर आपको इस कोर्स में इंटरेस्ट है तो एनरोल कर लिया करो, because ये जो कूपन कोड होते हैं ये लिमिटेड टाइम के लिए होते हैं और ये एक्सपायर हो जाते हैं। तो आपको सिंपली सा ये एनरोल नाउ का बटन क्लिक करना है और इस कोर्स में जैसे ही आप एनरोल कर लेंगे तो ये कोर्स आपके यूडेमी अकाउंट में लाइफ टाइम एक्सेस के साथ ऐड हो जाएगा। और जब आप इस कोर्स को पूरा पढ़ लेंगे, इसके सारे कंटेंट को कंप्लीट कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका इस यूडेमी कोर्स के लिए सर्टिफिकेट जनरेट हो जाएगा और आप उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं और ऑनलाइन शेयर भी कर पाएंगे। ठीक है, मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। अगले कोर्स का नंबर आ गया कोर्स नंबर टू एंड इस कोर्स के अगर हम टाइटल को देखें तो यहाँ पर लिखा है complete course in AutoCAD two D and three D. अगर आपको इस कोर्स में एनरोल करना है तो आप फ्री में एनरोल कर सकते हो। अभी के हिसाब से एक दिन का टाइम है आपको इस कोर्स में अगर फ्री में एनरोल करना है तो। सो मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर थ्री एंड इस कोर्स का टाइटल है intro to Adobe Color Spark Rush and BandLab. अगर इस कोर्स में आपको एनरोल करना है तो आप फ्री में एनरोल कर सकते हैं। अभी के हिसाब से दो दिन का टाइम है आपके पास इस कोर्स में फ्री में एनरोल करने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर फोर और इस कोर्स का टाइटल आ जाता है essential English grammar important subjects in detail. और आप इस कोर्स में फ्री में एनरोल कर सकते हैं, दो दिन का टाइम है अभी के हिसाब से आपको अगर इस कोर्स में फ्री में एनरोल करना है तो। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ, कोर्स नंबर फाइव और इस कोर्स का टाइटल है the Python programming comprehensive boot camp. इस कोर्स में भी आप फ्री में एनरोल करवा सकते हैं, दो दिन का टाइम है आपके पास अगर आपको इस कोर्स में फ्री में एनरोल करना है तो। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर सिक्स और इस कोर्स का टाइटल है the Python programming for everyone immersive training. अगर आपको पाइथन प्रोग्रामिंग सीखनी है बढ़िया से लेवल पर तो इस कोर्स में आप एनरोल करके ये फायदा ले पाएंगे। एंड इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है। मूव करते हैं अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर सेवन और इस कोर्स का टाइटल है Python programming beyond the basics and intermediate training.
इस कोर्स में भी आप फ्री में एनरोल करा सकते हो। अगर आपको पाइथन सीखनी है एक इंटरमीडिएट लेवल पर भी और बेसिक लेवल पर भी, तब आपको ये कोर्स बहुत बेनिफिशियल रहेगा। दो दिन का टाइम है अभी के हिसाब से आपके पास इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर एट और इस कोर्स का टाइटल है network security auditing with Nmap. अगर आपको नेटवर्क सिक्योरिटी से रिलेटेड कोर्सेज में इंटरेस्ट रहता है तो इस कोर्स को जरूर एनरोल कराना, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा इस पर्टिकुलर कोर्स से। और इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है, तो जल्दी से एनरोल कर लो इस कोर्स में। मूव करते हैं अगले कोर्स की तरफ। अगले कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर नाइन और इस कोर्स का टाइटल है public speaking a tactical approach. अगर आपको पब्लिक स्पीकिंग जैसे टॉपिक्स में इंटरेस्ट रहता है और आप ये नॉलेज गेन करना चाहते हैं, ठीक है, तो इस कोर्स में जरूर एनरोल कराओ। और एनरोल कराने के लिए फ्री में आपके पास अभी के हिसाब से एक दिन का टाइम है। अगले कोर्स की तरफ मूव करते हैं। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर टेन और इस कोर्स का टाइटल है MBA in creative arts designed and animation level one part five. अगर आपको यार क्रिएटिव चीज़ों में इंटरेस्ट है, जैसे आपको क्रिएटिव डिजाइनिंग में, एनिमेशन में इंटरेस्ट है, तो ये कोर्स आपको ये चीज़ें सारी सिखा सकता है। तो इन कोर्स में आप फ्री में एनरोल करा सकते हो। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स को फ्री में एनरोल करने के लिए। मूव करते हैं अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर इलेवन और इस कोर्स का टाइटल है best SAP FICO tutorial for beginners and freshers. अगर इस कोर्स में आपको फ्री में एनरोल कराना है तो अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर ट्वेल्व और इस कोर्स का टाइटल है financial statement analysis Apple versus Microsoft. अगर आपको जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एनालिसिस वाली चीजें सीखनी है तो ये कोर्स बहुत बढ़िया रहने वाला है। इस कोर्स में अभी आप फ्री में एनरोल करा सकते हो, दो दिन का टाइम आपके पास फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर थर्टीन एंड इस कोर्स का टाइटल है project development using Java for beginners 2021। अगर आपको प्रोजेक्ट डेवलपमेंट सीखना है कि जावा में किसी तरह से प्रोजेक्ट डेवलप करा जाता है तो ये कोर्स काफी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। और अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर फोर्टीन एंड इस कोर्स का टाइटल है जर्मन लैंग्वेज कोर्स। अगर आपको जर्मन लैंग्वेज सीखनी है तो ये कोर्स आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। यहाँ पर डायलेक्ट्स भी सिखाए जाएंगे, एक्सेंट भी सिखाया जाएगा कि जर्मन लैंग्वेज में क्या डायलेक्ट फॉलो करे जाते हैं और क्या एक्सेंट फॉलो करा जाता है। तो बहुत ही बढ़िया रहने वाला ये कोर्स आपके लिए। इस कोर्स को अभी आप फ्री में एनरोल कर सकते हो और आपके पास अभी के हिसाब से दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर फिफ्टीन एंड इस कोर्स का टाइटल है Adobe Photoshop beginners course on digital painting. अगर आपको डिजिटल पेंटिंग सीखना है कि अडोबी में आप डिजिटल पेंटिंग किस तरह से कर सकते हैं तो ये कोर्स आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। और अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स को फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ और इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर सिक्सटीन एंड इस कोर्स का टाइटल है V I M learn to master Vim. अगर आपको विम टेक्स्ट एडिटर में मास्टरी करनी है तो ये कोर्स आपको ये चीजें सिखा सकता है। एंड इस कोर्स में अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल करने के लिए।
मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 17 एंड इस कोर्स का टाइटल है complete MBA course marketing and business strategy. अगर आपको मार्केटिंग और बिजनेस स्ट्रेटजी सब कुछ सीखना है तो ये कोर्स बहुत बढ़िया रहने वाला है, बट टाइम थोड़ा कम है इस कोर्स में एनरोल कराने के लिए, सिर्फ 17 आवर्स का टाइम बचा है एनरोल करने के लिए, तो जल्दी से जल्दी एनरोल कराओ अगर आपको इस फील्ड में इंटरेस्ट है तो। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 18 एंड इस कोर्स का टाइटल है nano technology fundamentals most comprehensive nanotech. अगर आपको नैनो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नॉलेज गेन करनी है तो ये कोर्स आपके लिए बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है और अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 19 एंड इस कोर्स का टाइटल आ जाता है data visualisation in Excel, all Excel charts and graph. अगर आपको डेटा विजुअलाइजेशन के बारे में चीजें गेन करनी है, नॉलेज गेन करनी है कि एक्सेल शीट में आप कैसे डेटा विजुअलाइज कर सकते हैं, इसको सीख सकते हैं, तो ये कोर्स आपकी इस चीज में हेल्प कर पाएगा। और अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 20 एंड इस कोर्स का टाइटल आ जाता है IELTS guide for non native speakers, how do I score 8। तो अगर आपको ये कोर्स में एनरोल करना है तो ये बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए। एक दिन का टाइम है अभी के हिसाब से आपके पास इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 21 एंड इस कोर्स का टाइटल है get on top of real estate business with Facebook ads in 2021। अगर देखो यार, आप रियल एस्टेट का बिजनेस करते हो या फ्यूचर में चाहते हो इस, इस बिजनेस को करना, तो आपको ये फेसबुक एडवर्टीजमेंट रन करने के बाद इसमें हेल्प कर पाएगा कि कैसे आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं एंड टॉप पर रह सकते हैं कि आपकी सेल्स मैक्सिमम हो यूजिंग द फेसबुक एड्स। अगर आपको ये चीजें सीखनी है तो ये कोर्स जरूर एनरोल करना। एक दिन का टाइम है अभी के हिसाब से आपके पास इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 22 और इस कोर्स का टाइटल है time management and goal planning the productivity combo. अगर आपको टाइम मैनेजमेंट और गोल प्लानिंग दोनों ही चीज़ों में दिक्कत होती है या फिर किसी एक में भी दिक्कत होती है तो ये कोर्स आपकी उस चीज़ में हेल्प कर पाएगा कि कैसे आप अपना टाइम मैनेज करें या फिर कैसे आप अपना एक गोल प्लान करें जिससे आप उस गोल को अचीव कर सकते हैं। तो इस कोर्स में जरूर एनरोल कराना। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 23 एंड इस कोर्स का टाइटल आ जाता है the best Adobe Premiere Pro video editing master class. अगर आपको एडोबी प्रीमियर प्रो में वीडियो एडिटिंग सीखना है एक मास्टरी लेवल पर, बहुत बढ़िया लेवल पर, प्रो लेवल पर, तो इस कोर्स में जरूर एनरोल कराओ। ये बिल्कुल फ्रीली अवेलेबल है, एक दिन का टाइम है आपके पास इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 24 एंड इस कोर्स का टाइटल है कॉम्टिया CYSA certification. अगर आप इस सर्टिफिकेशन के लिए तैयारी कर रहे हो तो यहाँ पर आपको प्रैक्टिस टेस्ट देखने के लिए मिल जाएंगे जो आपकी हेल्प कर सकते हैं इस पूरे सर्टिफिकेशन को क्लियर करने में।
आप इस कोर्स में फ्री में एनरोल करा सकते हो। और अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। तो मूव करते हैं अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 25 एंड इस कोर्स का टाइटल है Adobe Premiere Pro CC essential video editing zero to hero. अगर आपको वीडियो एडिटिंग सीखनी है अडोबी में कैसे करी जाती है तो इस कोर्स में एनरोल करा सकते हो। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। सो मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 26 एंड इस कोर्स का टाइटल आता है accredited certification in solution focus therapy. अगर आपको इस कोर्स में एनरोल कराना है तो आप करा सकते हो बिल्कुल फ्री में, और अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। सो मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 27 एंड इस कोर्स का टाइटल आता है master all the M S Excel macros and the basics of Excel VBA. अगर आपको एम एस एक्सेल में मैक्रो फंक्शन बनाने में दिक्कत आती है या फिर उस चीज को आप सीखना चाहते हो तो ये कोर्स आपको बहुत अच्छे से ये सब सिखा सकता है। तो इस कोर्स में जरूर एनरोल करना। एंड अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का समय है इस कोर्स में फ्री में एनरोल करने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 28 एंड इस कोर्स का टाइटल है Adobe Photoshop CC basic Photoshop training. अगर आपको बेसिक लेवल पर एडोबी फोटोशॉप कैसे यूज करी जाती है, कैसे फोटो एडिटिंग होती है एडोबी में, तो ये कोर्स आपकी उस चीज में काफी अच्छे से हेल्प कर पाएगा बेसिक लेवल पर। तो इस कोर्स में जरूर एनरोल कराना। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। सो मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 29 एंड इस कोर्स का टाइटल है make a responsive portfolio website JavaScript HTML CSS। देखो यार, अगर आप जॉब ढूंढ रहे हो कि स्टूडेंट हो और अपना पोर्टफोलियो एक तरह से रिज्यूमे क्रिएट करना चाहते हो, लेकिन वो रिज्यूमे एक पेपर पे नहीं, आप डिजिटली क्रिएट करना चाहते हो थ्रू अ वेबसाइट, तो ये कोर्स आपको वो सब सिखा सकता है कि आप अपनी पोर्टफोलियो वेबसाइट कैसे HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट के यूज से बना सकते हो। तो जरूर एनरोल करना, इससे इंपैक्ट पड़ता है सामने वाले इंटरव्यूअर पे भी कि आप टेक्नोलॉजी रिलेटेड कितने एडवांस हो। सो इस कोर्स में आप फ्री में एनरोल करा सकते हो। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 30 एंड इस कोर्स का टाइटल है लर्न पीएचपी फॉर बिगिनर। अगर आप एक बिगिनर हो और पीएचपी लैंग्वेज को सीखना चाहते हो तो ये कोर्स बढ़िया रहेगा आपके लिए। एंड इस कोर्स में आप फ्री में एनरोल करा सकते हो, लेकिन टाइम थोड़ा कम है, सिर्फ 17 आवर्स का टाइम लेफ्ट है। अगर आपको इस कोर्स में फ्री में एनरोल करना है तो मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 31 एंड इस कोर्स का टाइटल है learn DNA primer design for polymerase chain reaction. कैसे यार आपको ये चेन रिएक्शन पॉलीमरेज बनता है, अगर ये सब चीजें सीखनी है तो ये कोर्स आपकी काफी हेल्प कर पाएगा। और दो दिन का टाइम है अभी के हिसाब से आपके पास इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इसका कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 32 एंड इस कोर्स का टाइटल है CSS and JavaScript certification course for beginners. अगर आपको सीएसएस सीखना है, जावास्क्रिप्ट सीखना है और इसका सर्टिफिकेशन किस तरह से होता है ये आपको सीखना है, देन इस कोर्स में आप एनरोल करा सकते हो। टाइम थोड़ा कम है, सिर्फ 17 आवर्स का टाइम लेफ्ट है इस कोर्स को फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 33 एंड इस कोर्स का टाइटल है learn 27 ways to make money online with your smartphone. कैसे आप अपने सिर्फ फोन के यूज से मनी अर्न कर सकते हैं ऑनलाइन। अगर ये चीज़ें आप सीखना चाहते हैं तो इस कोर्स में ज़रूर एनरोल कराना। एंड आपके पास अभी के हिसाब से एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 34 और इसका टाइटल आ जाता है YouTube academy the complete guide from beginner to pro. अगर आपको यूट्यूब से रिलेटेड सारी चीज़ें सीखनी है कि यूट्यूब कैसे काम करता है और क्या इसका प्रोसेस रहता है, तो ये कोर्स आपकी उसमें पूरी हेल्प कर पाएगा। और एक दिन का टाइम है आपके पास इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 35 एंड इस कोर्स का टाइटल है Adobe Lightroom for beginners complete photo slash image editing. अगर आपको अडोबी लाइटरूम सॉफ्टवेयर को यूज करना सीखना है कि कैसे हम इसमें एडिटिंग करते हैं, तो ये कोर्स बहुत बढ़िया रहने वाला है। इस कोर्स में आप फ्री में एनरोल करा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। सो मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 36 एंड इस कोर्स का टाइटल आता है affinity publisher guide, affinity publisher for beginners. अगर आपको इस चीज में इंटरेस्ट है देन इस कोर्स को आप फ्री में एनरोल करा सकते हो और एक दिन का टाइम है अभी आपके पास इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। सो मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 37 एंड इस कोर्स का टाइटल आता है fundamental question on data visualisation. अगर आपको डेटा विजुअलाइजेशन से रिलेटेड एमसीक्यू क्वेश्चंस जानने हैं और सीखने हैं तो इस कोर्स को जरूर एनरोल कराना। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 38 एंड इस कोर्स का टाइटल है fundamental question on data analysis. अगर आपको डेटा एनालिसिस के रिलेटेड एमसीक्यूज जानने हैं और सीखने हैं तो इस कोर्स में आप एनरोल करा सकते हो। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 39 एंड इस कोर्स का टाइटल है fundamental question on deep learning. अगर आपको डीप लर्निंग से रिलेटेड एमसीक्यूज जानने और सीखने हैं तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। अगला कोर्स है हमारा कोर्स नंबर 40 एंड इसका टाइटल आता है फंडामेंटल क्वेश्चन ऑन AWS। अगर आपको अमेजन वेब सर्विस से रिलेटेड चीजें सीखनी है तो इस कोर्स में आप एनरोल कर सकते हो। एक दिन का टाइम है अभी के हिसाब से आपके पास इसमें फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 41 एंड इस कोर्स का टाइटल है fundamental question on R programming. अगर आपको आर प्रोग्रामिंग से रिलेटेड जो एमसीक्यू या फंडामेंटल क्वेश्चंस होते हैं उनके बारे में जानकारी लेनी है, सीखना है इसके बारे में, तो इस कोर्स में आप फ्री में एनरोल करा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास एक दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 42 एंड इस कोर्स का टाइटल है नेटवर्क फंडामेंटल्स। अगर आपको नेटवर्क फंडामेंटल सीखने हैं वो भी हिंदी में, तो ये कोर्स आपको काफी मदद कर पाएगा और इस कोर्स में आप फ्री में एनरोल करा सकते हो। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 43 एंड इस कोर्स का टाइटल आता है bootstrap from scratch fast and responsive web development. अगर आपको बूटस्ट्रैप को यूज करते हुए fast and responsive web development करनी है, मतलब ऐसी वेबसाइट जो कि डेस्कटॉप पर भी बहुत ही आसानी से चल जाएगी, साथ ही में मोबाइल पर भी चल जाएगी, उसको कहते हैं रिस्पॉन्सिव वेबसाइट। अगर आपको बूटस्ट्रैप की मदद से सीखना है कि कैसे हम रिस्पॉन्सिव वेबसाइट बना सकते हैं तो ये कोर्स आपकी उस चीज़ में काफ़ी हेल्प कर पाएगा। और अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। सो मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 44 और इस कोर्स का टाइटल आता है complete progressive web app boot camp. अगर आपको वेब एप्लीकेशन कैसे बनाई जाती है, प्रोग्रेसिव वेब ऐप, तो ये कोर्स आपकी काफ़ी इस में हेल्प करेगा। इस कोर्स को भी आप फ्री में एनरोल करा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। सो मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 45 एंड इस कोर्स का टाइटल है React the complete guide with React hook Redux 2021 in 4 hours. अगर आपको रिएक्ट सीखना है, रिएक्ट में हुक किस तरह से काम करते हैं, रिएक्ट में रिडक्स किस तरह से काम करती है, तो ये कोर्स आपको हेल्प कर पाएगा इस सभी नॉलेज में एंड इसको एनरोल कर सकते हो आप बिल्कुल फ्री में। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 46 एंड इस कोर्स का टाइटल है new SAT math practice test explain. अगर आपको मैथ्स में इंटरेस्ट है और मैथ्स की काफ़ी सारी चीज़ें आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो भी सैट से रिलेटेड, तो आप इस कोर्स में फ्री में एनरोल करा सकते हैं। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का समय है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर आता है कोर्स नंबर 47 और इस कोर्स का टाइटल है get A star in G C S E maths quadratic equations and graph. अगर आपको इस कोर्स में इंटरेस्ट है, आपको मैथ्स में इंटरेस्ट है, तो जरूर से इस कोर्स में एनरोल कराना, फ्री में एनरोल करा सकते हो इस कोर्स में। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ। इस कोर्स का नंबर है कोर्स नंबर 48 एंड इस कोर्स का टाइटल है SQL boot camp with MySQL, PHP, Python, 5 courses in one. अगर आपको सीक्वल के बारे में सब कुछ सीखना है, यहाँ पर आपको माई सीक्वल भी सिखाई जाएगी, पीएचपी भी सिखाया जाएगा, पाइथन भी सिखाया जाएगा, तो इस कोर्स में आप जरूर एनरोल कर सकते हो और फ्री में एनरोल कर सकते हो। बिल्कुल आपके पास अभी के हिसाब से दो दिन का टाइम है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। सो मूव करते हैं हमारे अगले कोर्स की तरफ और ये है हमारा आज का लास्ट कोर्स जिसका कोर्स नंबर है कोर्स नंबर 49 एंड इस कोर्स का टाइटल है TEFL course teach English online as a foreign language. तो अगर आपको TEFL ये सीखना है तो आप इस कोर्स में ज़रूर एनरोल कराना और आप बिल्कुल फ्री में इसमें एनरोल करा पाएंगे। अभी के हिसाब से आपके पास दो दिन का टाइम बचा है इस कोर्स में फ्री में एनरोल कराने के लिए। सो, आज की वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और ये कोर्सेज आपके लिए काफ़ी ही बेनिफिशियल रहे होंगे। अगर हाँ तो प्लीज़ से इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को SUBSCRIBE जरूर करना एंड SUBSCRIBE करने के बाद अगर आप बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करेंगे तो ऐसे ही वीडियोस का नोटिफिकेशन अपडेट सबसे पहले आपको मिल सकेगा। और अगर हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी आगे शेयर कर देना। And thank you for watching this video. Till then हम मिलेंगे अगली वीडियो में। Stay safe, stay healthy, have a nice day, keep rocking, bye bye.